कि असलामलेकुम आज बनाऊंगी में लौकी का हल्वा टारा लिया एक बरतन में दूद्ध को निकाल लिया लिया। मैंने लग एक लग की लिए उसे अच्छी तरह धो लिया है मैंने इससे आगे पीछे का भाग कटिंग करके फेक दिया और इसका छिलका उतार लिया है इस तरह से मैंने इसके छिलका उतारने के बाद दो भाग कर लिया है इसके और इसके अंदर जो बीज रहता है मैं उसे भी निकाल के फेक दूँगी क्योंकि बीज में कड़वा पनाता है इसलिए मैं बेबीच को निकाल के फेक दूँगी और उसमें खोबरा किसनी की मदद से या किसी भी किसनी के मदद से आप इसे इस तरह कीसिये और बारिक किसना है जिस तरह हम नारियल किसते हैं उसी तरह किसना ह इसे एक तरफ दूद भी और चुका है अच्छी तरह गरम हो चुका है और जो मलाई आया है इसमें मैं भी इसे भी इसमें मिला लूँगी बीच में चम्मच को अच्छी तरह मैं मलाई को मिला दूँगी और जो हमने लवकी किसके रख ली दी में लवकी भी इसमें डाल फाइंगा। जब तक है दूद ना सुख जाए तब तक के अच्छी तरह इसे पकाना है। इतने अच्छा खाने में टेस्टी लगेगा लवकी का हलवा। एक तरफ घी गरम हो चुका है मैंने काजू बदाम लिये है बीच में से इसे कटिंग कर लिया है और काजू बदाम को थोड़ा सा मैं होने दूँगी और बीच में इसे हिला लूँगी थोड़ा सा ताकि इसे अच्छी तरह हो जाए ये घी में और मैं इसमें डाल दूँगी जो हमने लवकी की बना लिया है हलवा मैं उसमें डाल दूँगी घी को और इसे भी मिला के मैं अच्छे तरह मिक्स कर लूँगी ऐसे इस तरीके से बनाईए आप लवकी का हलवा ये खाने में बहुत ही टेश्टी लगता है लगता है और जल्दी बनके रेडी हो जाता है ताह अवाले कुम